Hello all, welcome to Magnet Brains. मैं रिया चौहान, आपकी दोस्त और होस्ट फॉर सोशल साइंस, आपके लिए लाई हूँ एक सिंप्लीफाइड वीडियोस, क्योंकि हम लोगों को प्रॉब्लम ये होती है कि एग्जाम में आते हैं डिफरेंस बिटवीन और हमको टॉपिक तो अच्छे समझ में आता है, पर दो डिफरेंसेस अगर दे दिए पूछने को तो फिर हमको ऐसा लगता है कि यार इसमें तो एक याद आ रहा है, इसमें याद नहीं आ रहा, इसमें याद आ रहा है तो इसमें याद नहीं आ रहा है, है ना। और एक तो ये है कि डिफरेंस बिटवीन में आपको प्रिसाइज आंसर लिखना होता है, मतलब टू द पॉइंट पॉइंट बनाने होते हैं, तो उसमें थोड़ा सा कंफ्यूजन रह जाता है। इसलिए हमने सोचा कि आपके लिए डिफरेंस बिटवीन के वीडियोस हम अलग से ही बना दें, क्योंकि मान लो इनमें से कोई डिफरेंस बिटवीन आ जाता है और आपने वीडियो देखा हुआ है तो आप फट से अपने पॉइंट्स बना के लिख दोगे। क्लियर? तो आज इसी डिफरेंस बिटवीन की सीरीज में हम बात करने वाले हैं इन्वेस्टमेंट एंड फॉरेन इन्वेस्टमेंट की। ठीक, ये भी डिफरेंस बिटवीन देखा गया है कहीं कहीं कि पूछा जाता है एग्जाम में कि बताओ इन्वेस्टमेंट और फॉरेन इन्वेस्टमेंट में क्या अंतर है। तो आप सिंपल तरीके से बता सकते हो, दो कॉलम बनाओ। डिफरेंस बिटवीन का सबसे अच्छा तरीका है, क्योंकि ना मतलब जितना आपका प्रेजेंटेशन अच्छा रहेगा उतने अच्छे आपको मार्क्स मिलेंगे। क्लियर? तो आपने सिंपल तरीके से दो कॉलम बना दिए, उसमें सबसे पहले लिख दिया कि इन्वेस्टमेंट क्या होता है। देखो सबसे पहला जो लाइन होती है ना डिफरेंस बिटवीन की, दोनों की डेफिनेशन लिख दो आप, बस दोनों की डेफिनेशन आपने लिख दी, दोनों में अंतर अपने आप दिखने लगेगा। लास्ट पॉइंट जो भी आप लिख रहे हो उसमें एग्जाम्पल डाल दो, ठीक है, तो वो भी काम यहाँ पे बन जाता है। क्लियर, समझ में आया? और उसके साथ में अगर बीच में कुछ उनके ऑब्जेक्टिव में, मोटिव में, विजन में, मिशन में आ, या कोई से भी तरीके से आपको डिफरेंस लगता है कि इसमें ऐसा हुआ तो इसमें ऐसा हुआ, तो फिर वो पॉइंट भी आप इसके अंदर ऐड कर सकते हो। नहीं तो वेरी शॉर्ट में अगर डिफरेंस आता है तो दो डिफरेंस बहुत है, शॉर्ट में आता है तो तीन डिफरेंस बहुत है, लॉन्ग में डिफरेंस बिटवीन एज सच आपको देखने को मिलता नहीं है, पर शॉर्ट में अगर डिफरेंस आया आपको लग रहा है कि आपको ज़्यादा डिफरेंस याद है एग्जैक्ट तरीके से, तो आप लिख सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब यहाँ पे अगर हम डिफरेंस लिखेंगे तो यहाँ पे सबसे पहले लिख दो इन्वेस्टमेंट क्या होता है। तो पैसा जब ऐसी चीज़ों पे लगाया जाता है जो आपको प्रॉफिट अर्न करके दे, वही क्या कहलाता है, इन्वेस्टमेंट कहलाता है। यानी कि प्रॉफिट अर्न करने वाली चीजें कौन सी होती है, उनको असेट्स कहते हैं। तो सिंपल से लिख दो money spent on buying assets, है ना। जब आप पैसा असेट्स को खरीदने में लगाते हो तो उसी को क्या कहते हैं, इन्वेस्टमेंट कहते हैं, जैसे कि land, machine, building etcetera. Clear? ये क्या हो जाएगा, इन्वेस्टमेंट। अब वही फॉरेन इन्वेस्टमेंट क्या हो जाएगा, जब आप या कोई कंपनी, है ना, या इंडिविजुअल या फिर कोई कंपनी किसी एक नेशन से असेट में या फिर स्टेक के ओनरशिप में इन्वेस्ट करती है जो कि दूसरे नेशन में बेस्ड है, है ना, उसी को क्या कहते हैं, फॉरेन इन्वेस्टमेंट कहते हैं। क्या लिख सकते हैं आप सिंपल तरीके से, when a company और an individual from one nation invest in assets और ownership stakes of a company based in another nation. ऐसी कंपनी जो कि दूसरे, जैसे ये वाली कंपनी या मैं कोई इंडिविजुअल किसी दूसरे नेशन में बेस्ड कंपनी या किसी सामान के ऊपर पैसा लगाती हूँ, है ना, उसके असेट्स के ऊपर पैसा लगाती हूँ या उनके स्टेक्स के ऊपर पैसा लगाती हूँ, तो ये क्या कहलाएगा, Foreign investment कहलाएगा। यहाँ पर आपका मेन शब्द जो है वो क्या है, अनदर नेशन है, है ना। और यहाँ पर ऊपर जो है वो one nation, from one nation to another nation are the main words, ये आपको नहीं भूलना है। दूसरा डिफरेंस, अब यहाँ पर तो क्या है, आपने इधर बता ही दिया है कि बिल्डिंग विल्डिंग पे आप पैसा लगा रहे हो या फिर ज़मीन पे पैसा लगा रहे हो या मशीन पे पैसा लगा रहे हो, या यहाँ पे बता दिया कि आपने स्टेक्स पे पैसा लगा रहे हो या कंपनी पे पैसा लगा रहे हो, तो एग्जाम्पल आपको अलग से लिखने की ज़रूरत नहीं है, है ना। अब आप फिर एग्जाम्पल नहीं तो और पॉइंट्स हम इसमें क्या बना सकते हैं, तो ये बना सकते हैं कि यहाँ पर जो फ्लो ऑफ मनी होता है वो विद इन कंट्री होता है, ठीक है। अगर आप फॉरेन इन्वेस्टमेंट से अंतर बता रहे हो तो नॉर्मल जो इन्वेस्टमेंट होता है वो आप अपनी कंट्री में ही इन्वेस्ट करते हो, तो जो पैसा है वो आपकी कंट्री में ही घूमता रहता है। वहीं जब आप किसी दूसरी कंट्री में पैसा लगाते हो तो पैसा जो है वो कंट्री से बाहर जाता है। क्लियर? यानी कि आप क्या कर रहे हो, दूसरी कंट्री में पैसा लगा रहे हो, तो flow of money is outside the country. Simple short and sweet difference, बहुत ही आसान, कोई दिक्कत है ही नहीं इसमें। आराम से दो पॉइंट बनाए, इधर एक पॉइंट बनाया और खत्म। क्लियर? और ऐसे आपको अंतर भी समझ में आ गया होगा। कई बार बच्चे पूछते भी है मैम इन्वेस्टमेंट और फॉरेन इन्वेस्टमेंट क्या होता है, इन्वेस्टमेंट ही हमको समझ में नहीं आता कई बार तो। तो बस जब आप ऐसी चीज़ पे पैसा लगाते हो जो आपको प्रॉफिट अर्न करके दे, या फिर जब आप असेट्स पे पैसा लगाते हो तो वो क्या कहलाएगा, आपका इन्वेस्टमेंट कहलाएगा। क्लियर? मॉनेटरी इन्वेस्टमेंट भी हो सकते हैं या फिर आप अपने पर्सनैलिटी पे भी इन्वेस्ट कर सकते हो, तो फिर वो बहुत सारा है। अभी आपको वो सब यहाँ नहीं लिखना, आपको अंतर तो इन्वेस्टमेंट और फॉरेन इन्वेस्टमेंट में बताना है ना, तो आपका उसी तरीके की डेफिनेशन होनी चाहिए कि फॉरेन में और विद इन कंट्री में फिर आपका डिफरेंस दिखे। क्लियर है? समझ में आया? आई होप समझ में आ चुका है। अब आपको ये जो डिफरेंस बिटवीन है इसी तरीके से बहुत सारे मिले हुए हैं ऑलरेडी, इनफॉर्मल फॉर्मल वाला आपको मिल गया है, है ना। साथ ही में आपको जो दूसरे डिफरेंस है, मास कम्युनिकेशन पर्सनल कम्युनिकेशन वाला डिफरेंस है, है ना। तो ऐसे आपको बहुत सारे डिफरेंसेस टर्म टू से रिलेटेड या एग्जाम से रिलेटेड आपके डिफरेंसेस आपको अवेलेबल होते जाएंगे छोटे-छोटे शॉर्ट शॉर्ट वीडियोस में, तो आप आसानी से अपने डिफरेंस बिटवीन कवर कर सकते हो। आने वाले वीडियोस में आप और भी दूसरे डिफरेंस बिटवीन देखोगे, जैसे non cooperation, civil disobedience movement के बीच में क्या अंतर था, क्या-क्या चीज़ें अलग हुई थी कुल मिला के, है ना। Agro based, mineral based industries कैसे एक दूसरे से अलग होती हैं, तो वो भी डिफरेंसेस आपको अवेलेबल हो जाएंगे। इसलिए स्टे ट्यून्ड, अच्छे से समझिएगा। सारी वीडियोस आपके लिए फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल है, आपको कोई पैसे देने की ज़रूरत नहीं है, है ना। आना है, वीडियो देखना है, समझना है, लिखना है, एग्जाम में लिखना है और खूब लाइफ में एक्सेल करना है। अच्छा लगा तो लाइक करना, शेयर करना अपने दोस्तों के साथ में और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना ताकि आप ऐसे कोई भी वीडियो मिस ना कर जाओ। मिलते हैं अगले वीडियो में।